IPL 2022 सीजन का 11 मुकाबले में पंजाब किंग्स के अकरामक बल्लेबास लियाम लिविंग स्टोन ने एक अलग ही अंदाज दिखाया उन्होंने इस मुकाबले में अपना वही अंदाज दिखाया जिसका इंतजार फांस को बेसबरी से था चिन्ने के हर गेंदबास की क्लास लगाने में उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी तॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करने उतरी पंजाब की शुरुवात भले ही खराब रही लेकिन लियाम लिविंग स्टोन ने धवन के साथ मिलकर मैच का रुखी पलट दिया पहले बल्लेबाजी करने उतरी पंजाब की टीम की शुरुवात अच्छी नहीं रही कप्तान मयंग अगरवाल पहले ओवर की दूसरी ही गेंद पर चार रन बनाकर वापस पवेलियन चलते बने फर्स डाउन बल्लेबाजी करने उतरे भानुका राजपक्षा ने कुछ शांदार शॉट लगाए और नौ रन की पारी खेल कर धोनी के हाथो रन आउट हो गए यहां से टीम की पारी की कमाज शिखर धवन और लियाम लिविंग स्टोन ने सम्हाली दोनों के बीच ताबर तोर अद्र शत्र की असाज़िधारी हुई चिन्ने के खिलाफ लियाम ने अपना अकरामक अंदास दिखाया और 32 गेंदो का सामना करते हुए साथ रन की आतिशी पारी खेड़ लाली इस पारी में उन्होंने पांच चौकी और पांच गगन चुंगी छक्के जड़े उनके इसी प्रदर्शन को देखते हुए उन्हें मैन आउप दी मैच के अवार्ड से नवाजा गया है चिन्ने के खिलाफ 54 रनों से मिली ताबड तोर जीत के बाद लियाम लविंग स्टोन को मैन आउप दी मैच का अवार्ड जो है वो दिया गया यह थी हमारी आज की IPL से जुड़ी हुई अबडेट ऐसी ही अबडेट से अबडेट रहने के लिए हमारे चानल को सुस्क्राइब करीजिए